नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले। श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे। गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य दिशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे। हरे कृष्णा हम स्टार्ट करें अपना Shrimad Bhagavatam reading canto one chapter three text number twenty nine last class हमने देखा था आ, कैसे एते चाम सकला पुंस कृष्णास्तु भगवान स्वयं इंद्रारी व्याकुलम लोके मदयंती युगे युगे। कैसे भगवान कृष्ण जो है सभी जो अंश बाकी जो अवतारों का मेंशन किया गया वो अंश या कला है अंश के अंश है लेकिन भगवान कृष्ण तु भगवान स्वयं। तो ये जो है चक्र जो गीता का सॉरी भागवतम का महावाक्य है और जो सबसे इंपॉर्टेंट श्लोक जो है भागवतम का वो ये श्लोक है कृष्णस्तु भगवान स्वयं। सो आगे बढ़ते हैं टेक्स्ट ट्वेंटी नाइन। जन्म गुह्यम भगवतो य एतत् प्रयतो नर सायं प्रातर्गृणन् भक्त्या दुख ग्रामाद् विमुच्यते। पढ़िए कौन पढ़ेगा?
हरे कृष्णा प्रभु जी। अ, जो कोई भी भगवान के गृह अवतारों का सावधानी पूर्वक प्रतिदिन सुबह तथा शाम को पाठ करता है, वह जीवन के समस्त दुखों।
माते जस्ट जस्ट एक मिनट यहाँ पर कुछ हमारा ऑडियो का प्रॉब्लम हो गया just hold for one minute एक मिनट रुकिए। माते जस्ट स्पीक।
हरे कृष्णा।
हाँ yes yes continue sorry yes continue.
जो कोई भी भगवान के गृह अवतारों का सावधानी पूर्वक प्रतिदिन सुबह तथा शाम को पाठ करता है, वह जीवन के समस्त दुखों से छूट जाता है। तात्पर्य बाय भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद। भगवत गीता में भगवान ने घोषणा की है कि जो कोई उनके दिव्य जन्म तथा कर्म के तत्वों को जानता है, वह इस अस्थाई भौतिक संसार से छूटकर भगवत धाम को जाता है। अतएव इस भौतिक जगत में भगवान के अवतार की गृहता को भली भांति जान लेने पर भौतिक कीजिए।
Hmm scroll down.
भौतिक बंधन से छुटकारा प्राप्त हो जाता है। अतः भगवान का जन्म तथा उनके कर्म, जिन्हें वे जनसामान्य के कल्याण हेतु प्रकट करते हैं, सामान्य नहीं है, वह गृह है। और जो भी भक्त पूर्वक इस, जो भी भक्ति पूर्वक इस विषय की गंभीरता को जानना चाहते हैं, उन्हें ही यह रहस्य प्रकट हो पाता है। इस तरह उन्हें भवबंधन से विमुक्त प्राप्त विमुक्ति प्राप्त हो जाती है। अतः यह सलाह दी गई है कि जो कोई भागवत के इस अध्याय का, जिसमें भगवान के विभिन्न अवतारों का वर्णन है, भक्ति तथा श्रद्धा पूर्वक केवल पाठ करता है, उसे भगवान के जन्मों तथा कर्मों का अंतर्दर्शन प्राप्त हो जाता है। विमुक्ति शब्द इस बात का सूचक है कि भगवान का जन्म तथा उनके कर्म दिव्य है, अन्यथा मात्र उनका पाठ करने से किसी को मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती। अतएव ये गृह है, गृह है कि गृह है और जो भक्ति के निर्धारित विधि विधानों का पालन नहीं करते, वे भगवान के जन्म तथा कर्म के रहस्यों को जान पाने का अधिकार नहीं रखते।
यस <clears throat> तो यहाँ पर सूत गोस्वामी बता रहे हैं नैमिषारण्य के ऋषियों को कि इस पर्टिकुलर चैप्टर का जो कोई पाठ करेगा सुबह और शाम तो वो जो है भगवत भक्ति प्राप्त करके भगवत धाम जाने का योग्य बन जाएगा। तो ये बात गीता में हम लोग कई बार पढ़ते हैं और मुख्यतः चौथे अध्याय में पढ़ते हैं 4.9 जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामेति स्वर्जुना। हे अर्जुन, मेरे जन्म और मेरे कर्म जो है वो दिव्य है। हाँ आ, और जो कोई भी इसको जानता है भली भांति तत्वतः, वो दोबारा इस संसार में जन्म नहीं लेगा इस मृत्यु होने के बाद। तो हमारा जो होल प्रयास है, जो हमें गीता भागवतम पढ़ते हैं, इसका यही है कि हम भगवान के दिव्यता को जान पाए। एक्चुअली में क्या है, हम लोग थियोरेटिकली, हम लोग कई बार जो है हम लोग ये समझ जाते हैं कि हाँ भाई भगवान का जो जन्म है वो साधारण नहीं है, लेकिन हम प्रैक्टिकली रियलाइज नहीं कर पाते इस बात को। तो रियलाइज करना जो है ये इसको बोलते हैं सेल्फ रियलाइजेशन, साक्षात्कार होना। तो अगर हम इसको रियलाइज कर लेंगे तो आप देखोगे हमारे जीवन में फिर भगवान छोड़ के और कोई भी चीज उतनी हमें आकर्षक नहीं लगेगी। अभी भी हमें भौतिक आकर्षण है, माया से आकर्षण है, इसका कारण एक है कि, कि हम पूरी तरह से भगवान की दिव्यता के बारे में जाने नहीं है। कितने सुंदर है भगवान, हम जाने ही नहीं है, है ना। तो आज भागवतम में बहुत सुंदर बात बता रहे थे प्रभु जी, क्लास में बता रहे थे कि जब भगवान राम जा रहे थे, वन से गुजर रहे थे, तो कई ऋषियों के मन में विवाह करने की इच्छा हुई।
कि हम, हमें भी अभी विवाह करना है तो हमें स्त्री चाहिए। तो किसी एक ऋषि ने कहा कि अरे हमने सुना है कि भगवान तो जो है वो अपने चरण कमल छूते ही पत्थर को भी स्त्री बना देते हैं। तो सब बोले तो बहुत अच्छी बात है भाई, तो हमें तो कहीं ढूँढने का दरकार नहीं पड़ेगा, भगवान जाएँगे, भगवान आएँगे और यहाँ हम एक पत्थर रखते हैं, सब लोग उसको स्त्री बना देंगे भगवान और हम उसे विवाह कर लेंगे। तो सब अपने अपने आश्रम के आगे जो है एक बढ़िया पत्थर ला के रखे, सब सफेद सफेद पत्थर, ताकि सबको गोरे गोरी गोरी का सब स्त्री मिल जाए, ऐसा भाव था। तो बढ़िया पत्थर सब ला के रखे और जब भगवान आए, राम राम जी आए, तो सब यही इंतजार में थे कि जैसे ही भगवान राम आएँगे इस पत्थर को छुएँगे और हर आश्रम में एक एक पत्थर था, सबको छुएँगे, सब स्त्री बन जाएगी, सब विवाह हो जाएगा। लेकिन जैसे ही भगवान राम आए और उनकी सुंदरता को इन लोगों ने देखा, तो ये लोग बोले अरे जिस चीज को प्राप्त करने के लिए हम लोग इतना, हम लोग जो मेहनत कर रहे हैं, हम वन में आके रह रहे हैं, तपस्या कर रहे हैं, वो इतना सुंदर अगर है तो फिर स्त्री के दरकार क्या हमको, इसे सुंदर तो कोई हो ही नहीं सकता। और उनका मन में जो है विचार खत्म हो गया पूरा। जो एक क्षण भर के लिए जो उनके मन में कुछ भौतिक इच्छाएँ आई थी वो एकदम खत्म हो गया और वो लोग बोले कि अभी हमें कुछ नहीं करना, हमें यही यही भजन करके आपको प्राप्त करना है। तो कहने का तात्पर्य था कि इतने सुंदर है भगवान, इतने दिव्य है भगवान कि अगर उनकी अनुभूति हो जाए वास्तव में तो आदमी को संसार में कुछ अच्छा नहीं लगेगा फिर, ये हो ही नहीं सकता। इसलिए जो शुद्ध भक्त होते हैं उनको सब कुछ एकदम निरर्थक लगता है, चाहे करोड़ों का महल क्यों ना हो, करोड़ की गाड़ियाँ क्यों ना हो, कितना ही बड़ा पद क्यों ना हो, वो उनको ब्रह्मा का पद भी जो है उनको लगता है कि नरक के समान है, है ना। क्यों? क्योंकि वो भगवान के भक्ति में पूर्णतः लीन है। अब ये हम लोग को तो समझ में नहीं आया क्योंकि हम लोग को साक्षात्कार नहीं है, लेकिन जो लोग उसको रियलाइज कर चुके हैं कितने सुंदर है भगवान, कितना उनका गुण कितना अद्भुत है, कितने दयामय है, कितना करुणा है उनके अंदर और कितनी सुंदर लीलाएँ करते हैं। इसलिए जन्म कर्म चमे दिव्या। और ये कैसे आएगा? जब हम बार बार ऐसे अध्यायों को पढ़ेंगे, भागवतम पढ़ने से खास करके, भागवतम और भगवान के भक्तों के बारे में, उनके चरित्र गुणगान के बारे में पढ़ने से ये सब गुण हमारे अंदर आती है। तो प्रभुपाद जी आगे लिखते हैं कि लास्ट लाइन में लिखते हैं कि जो लोग भक्ति के नियमित रूल्स रेगुलेशंस या नियम को पालन नहीं करते हैं, वो लोग इस भगवान के जन्म और कर्म के गुह्य तत्व में कभी घुस नहीं पाएँगे। तो इसीलिए ये नियम हमको दिया गया। क्या नियम है? चार नियम पालन करना, हाँ, मांसाहार नहीं करना, जुआ नहीं खेलना, शराब नहीं पीना, अवैध स्त्री या पुरुष संग नहीं करना, सोलह माला का नियमित रूप से जप करना, या जो भी आप जितना भी माला कर रहे हो नियमित रूप से जप करना, मंदिर आना, रेगुलर रूप में क्लासेस सुनना। तो ये सब जो चीजें हम नियम पालन कर रहे हैं, नियम पालन करने से ही जो है हम लोग गुह्य को समझ पाएँगे। समटाइम्स क्या होता है, लोग जो सोचते हैं कि हम अपने ही हिसाब से भक्ति करेंगे और हमें सब कुछ समझ में आ जाएगा, ये सब कभी संभव नहीं है। हम अपने दम पर कभी, जब तक आप पर साधु की कृपा नहीं होगी तब तक आपको भगवान कुछ समझ में नहीं आएँगे, कोई नहीं, बिविल्डर हो जाएँगे। हाँ, मम माया दुरत्तया, तो बिविल्डरमेंट हो जाएगा पूरा एकदम। इसलिए हम सब प्रभुपाद जी को फॉलो कर रहे हैं। तो भक्ति सेंटिमेंटल नहीं है, भक्ति जो है वो प्रॉपर तरीके से एक परंपरा में आई हुई पद्धति है और जिसको परंपरा ही हमको दान में देती है या कृपा करके हम बद्ध जीवात्मा को देती है। तो अगर हम परंपरा फॉलो नहीं करेंगे, प्रॉपर नियम नहीं फॉलो करेंगे, तो वेरी वेरी डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल है, कुछ समझ में नहीं आएगा भक्ति के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। टेक्स्ट थर्टी। एतद् रूपं भगवतो ह्यरूपस्य चिदात्मना माया गुणैर्विरचितं महदादिभिरात्मनि। यस,
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हाँ,
भगवान के विराट रूप की धारणा जिसमें वे इस भौतिक जगत में प्रकट होते हैं काल्पनिक है। यह तो अल्पज्ञों तथा नवदीक्षितों को भगवान के रूप की धारणा में प्रवेश करावे के लिए है, लेकिन वस्तुतः भगवान का कोई भौतिक रूप नहीं है। तात्पर्य, भगवान के नाना अवतारों के साथ साथ उनके विश्व रूप या विराट रूप की धारणा का उल्लेख नहीं किया गया है, क्योंकि ऊपर बताए गए भगवान के सारे अवतार दिव्य है और उनके शरीरों के शरीरों के भौतिकता का रंच मात्र भी स्पर्श नहीं है। उनके शरीर तथा आत्मा में कोई अंतर नहीं होता, जैसे कि बद्ध जीव में होता है। विराट रूप की कल्पना तो केवल नवदीक्षित पूजक पूजकों के लिए है, उन्हीं के लिए भौतिक विराट रूप प्रस्तुत किया जाता है, जिसकी व्याख्या द्वितीय स्कंद में की जाएगी। विराट रूप विराट रूप में विभिन्न विभिन्न के भौतिक रूप को उनके पाव आदि रूप में कल्पित किया गया है। वस्तुतः ऐसे सब वर्णन नवदीक्षितों के लिए होते हैं। पदार्थ से आगे कुछ भी नहीं सोच पाते। भगवान के भौतिक बोध की गणना उनके वास्तविक रूपों की सूची में नहीं की जाती। परमात्मा रूप में भगवान प्रत्येक भौतिक रूप के भीतर रहते हैं, यहाँ तक कि परमाणुओं के भी भीतर रहते हैं, लेकिन ब्रह्म भौतिक रूप तो भगवान
बाह्य, बाह्य भौतिक रूप,
लेकिन बाह्य भौतिक रूप तो भगवान एवं जीव दोनों के लिए कल्पना मात्र है। बद्ध जीवों के वर्तमान स्वरूप भी वास्तविक नहीं है। निष्कर्ष यह है कि भगवान के विराट रूप की धारणा काल्पनिक है। भगवान तथा जीव दोनों ही जीवंत आत्मा है और उनका मूल शरीर आध्यात्मिक चिन्मय है। हरे कृष्ण।
हाँ Thank you. तो ये बात हम लोग ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। विराट रूप का वर्णन सेकंड कैंटो में आ, बहुत विस्तृत रूप से बताया जाएगा कि कैसे ये धरती पे जो नदियाँ बह रही हैं वो भगवान के वेन्स हैं, भगवान के नसें हैं, पहाड़ जो है वो भगवान की हड्डियाँ हैं, आँख, एक आँख सूर्य है, एक आँख चंद्र है, ऐसे करके बहुत है, लेकिन वो बहुत डिफिकल्ट है समझना। तो हालाँकि वो नवदीक्षित भक्तों के लिए बताया गया है, लेकिन हाँ, खासकर जो लोग भारत में जन्म लिए हैं, हमारा बड़ा सौभाग्य है कि हम बचपन से ही हम कृष्ण के रूप को देखते आए हैं और उनके विग्रह को या मूर्ति को हम लोग जो है पूजा करते आए हैं। लेकिन आ, मायावाद हमारे अंदर इतना भरा पड़ा है कि अभी भी हम लोग जब कृष्ण के विग्रह के सामने आते हैं तो हम कन्विंस नहीं होते कि हम वो भगवान साक्षात खड़े हैं। ठीक, थ्योरेटिकली हम कन्विंस्ड है, आ, लेकिन जो है हम लोग रियलाइज नहीं है अगेन। तो क्या है, ये जब हमारा भाव बढ़ेगा भक्ति का, तब धीरे धीरे हमें कन्विक्शन आएगा कि ये परम भगवान है और उनकी उपासना करने में हमें जो है बड़ा आनंद आएगा और फिर वो हमारे एक मित्र समान हो जाएँगे। तो क्या है, हम लोग को भगवान को अपना एक पारिवारिक सदस्य के समान मानना होगा। जो भी पाँच रस में जो भी भाव हमारे अंदर उत्पन्न होता है, एक पारिवारिक सदस्य के समान, वो चीज भगवान को बड़ा पसंद आता है। तो ऑफकोर्स अभी इनिशियल स्टेज में प्रभुपाद जी कहते थे हम दास्य के भावना रखते हैं कि हम दास है, आप सेवक है, सॉरी आप स्वामी है, हम दास है, हम सेवक है, और हमारा एक ही मात्र कर्तव्य है आपकी सेवा करना। How can I serve you Krishna. जब हम जब भी करते हैं तो हमारा यही भाव है कि हम आपकी सेवा कैसे करें। तो जो भी व्यक्ति भगवान की सेवा करने से अगर पीछे हट रहा है या उसको सेवा में मन नहीं लग रहा है, that means वो भक्ति के पथ पे सही तरह से सिचुएट नहीं है। कोई भी सेवा हो, या आप नाम जप करें वो भी सेवा है, आप भागवतम पढ़ रहे वो भी सेवा है, कीर्तन कर रहे वो भी सेवा है, बुक डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे वो भी सेवा है, अर्च मंगल आरती में आ रहे वो भी सेवा है, तो आप प्रवचन दे रहे हो भी सेवा है, प्रवचन सुन रहे हो भी सेवा है, प्रसाद खा रहे हो वो भी सेवा है। कोई ना कोई सेवा भगवान के द्वारा की गई जो भी चीज, भगवान से संबंधित कोई भी चीज हम करते हैं वो सेवा है। लेकिन उसके अंदर भाव क्या है? हे भगवान आप स्वामी हो, हम दास हैं, ये भाव।
तो इसीलिए ये भाव उत्पन्न करना हमारे जीवन में बहुत जरूरी है। और ये जो भाव है, ये दासत्व की भाव जो है, ये हर पॉइंट पे रहना चाहिए, मतलब कांस्टेंट रहना चाहिए। ये हम लोग बीच बीच में हम लोग भूल जाते हैं और फिर हम अपने आप को स्वामी मानना शुरू कर देते हैं कि मैं मालिक हूँ। लेकिन एक डिवोटी का क्या कैरेक्टर है कि वो थ्रू आउट द डे, पूरा सुबह उठने से लेकर रात सोने तक वो यही भाव रखता है कि मैं दास हूँ, मेरा काम है सेवा करना भगवान की। तो ये भाव जब उत्पन्न रहेगा तो फिर हमें ये विराट रूप की दरकार नहीं है, क्योंकि ये भौतिक है और हम भगवान के डायरेक्टली आध्यात्मिक शरीर, चिन्मय शरीर को उपासना कर रहे हैं। तो जैसे हमारा शरीर और हमारे आत्मा में अंतर है, ये शरीर छूटेगा तो आत्मा दूसरे शरीर में जाएगी, लेकिन भगवान ऐसा नहीं है। भगवान का शरीर और भगवान की आत्मा एक ही है, वो चिन्मय है भगवान का शरीर। इसलिए भगवान को कोई दोष नहीं लगता। भगवान चाहे कुछ भी कर ले, किसी को मार दे, कहीं चोरी कर ले, किसी दूसरे की पत्नी के साथ डांस कर रहे हैं, कुछ भी करे, क्योंकि शरीर उनका चिन्मय तो कोई पाप नहीं चढ़ता उनको। वो भौतिक रूल के अंदर नहीं है, वो तीन गुण के अंदर नहीं है भगवान। तो ये जानना चाहिए। यस, नेक्स्ट, हाँ, टेक्स्ट थर्टी वन। यथा नभसि मेघ मेघौघो रेणुर्वा पार्थिवो नीले एवं द्रष्टरीदृश्यत्वम् आरोपितम अबुद्धिभिः। पढ़िए।
हरे कृष्ण।
हाँ पढ़िए माता जी।
बादल तथा धूल वायु द्वारा ले जाए जाते हैं, लेकिन अल्पज्ञ लोग कहते हैं कि आकाश मेघाच्छादित है और वायु धूलिमय मलिन है। इसी प्रकार वे लोग आत्मा के विषय में भी भौतिक शरीर की धारणाओं का आरोपण करते हैं। तात्पर्य, यहाँ पर आगे और पुष्टि की गई है कि हम उन भगवान को अपने भौतिक नेत्रों तथा इंद्रियों से नहीं देख सकते जो पूर्ण रूप से आत्मा है। <clears throat> यहाँ तक कि हम जीवों <clears throat> यहाँ तक कि हम जीवों के भौतिक शरीर में विद्यमान आध्यात्मिक स्फुलिंग तक की पहचान नहीं कर पाते। हम शरीर के बाह्य आवरण या जीव के सूक्ष्म मन की तलाश तो करते हैं, लेकिन हम शरीर के भीतर का आध्यात्मिक स्फुलिंग नहीं देख पाते। अतएव हमें जीव के स्थूल शरीर की उपस्थिति के कारण जीव की उपस्थिति स्वीकारनी पड़ती है। उसी प्रकार जो लोग भगवान का दर्शन अपने वर्तमान भौतिक नेत्रों से या भौतिक इंद्रियों से करना चाहते हैं, उन्हें विराट रूप का ध्यान करने की सलाह दी जाती है।
भौतिक नेत्रों से।
उदाहरणार्थ, जब कोई व्यक्ति अपनी कार में बैठकर कहीं जाता है जिसे आसानी से देखा जा सकता है तो उस कार की पहचान उसमें बैठे व्यक्ति से की जाती है। जब राष्ट्रपति अपनी विशिष्ट कार में बैठकर कहीं जाता है तो हम कहते हैं, वह रहा राष्ट्रपति। उस समय हम कार की पहचान राष्ट्रपति के साथ करते हैं। इसी प्रकार उन अल्पज्ञ व्यक्तियों को जो बिना जरूरी योग्यता के ईश्वर का तुरंत दर्शन करना चाहते हैं, उन्हें ऐसा दिखाया जाता है कि विशालकाय भौतिक ब्रह्मांड भगवान का रूप है, यद्यपि भगवान भीतर तथा बाहर सर्वत्र हैं। इस इस प्रसंग में आकाश के बादल तथा आकाश की नीलिमा का उदाहरण लिया जा सकता है। यद्यपि आकाश की नीलिमा तथा आकाश भिन्न भिन्न है, किंतु हम आकाश के रंग को नीला समझते हैं, परंतु यह तो केवल अल्पज्ञ की सामान्य धारणा है। हरे कृष्ण।
हाँ तो आप समझे इसका एग्जाम्पल हो गया, thank you. आप समझे ये एग्जाम्पल जो है कि जैसे हवा जो है वो धूल को आ, लेके चलती है, लेकिन हम क्या बोलते हैं, हवा धूली हो गई है, है ना। तो और उसी प्रकार जो है बादल, तो एक्चुअली हवा है बोल के बादल है, ये हम क्या बोलते हैं कि the sky is cloudy, मतलब हम आइडेंटिफाई क्लाउड से कर लेते हैं, लेकिन वो हवा है तो हवा ही उस बादल को आगे खींचा खींच के लेके जा रही है। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं बॉडली कॉन्सेप्शन ऑफ लाइफ। तो व्यक्ति जब शरीर से अपने आप को आइडेंटिफाई करता है तो वो हर चीज अपने ही शरीर के रूप में देखना शुरू कर देता है। जैसे अभी हमारा हमारा शरीर है, हमारे दो आंख नाक कान ही है, तो हम लोग क्या देखते हैं, जैसे भी हम लोग चल फिर पा रहे हैं, बोल पा रहे हैं, तो हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि जब तक भगवान, जैसा अभी विग्रह है, तो जब तक विग्रह बोलते नहीं है या चलेंगे नहीं या देखेंगे नहीं, तो हम लोग को लगता है ये तो एक मूर्ति है, क्या है इसमें कोई जान नहीं है। हमारा कॉन्सेप्ट क्या है कि जब तक कोई चीज चलती उठती बैठती बोलती नहीं है तब तक उसमें जान नहीं है, वो एक स्थूल वस्तु है। तो वही कॉन्सेप्ट हम लोग भगवान पे लगा देते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए भगवान का जो विराट रूप के बारे में बताया गया है। लेकिन जो एक शुद्ध भक्त होता है वो जानता है हर जगह भगवान विराजमान है, जैसे प्रहलाद महाराज, तो उनको पता है कि खंबे में नरसिंहदेव है। सोचो क्या कन्विक्शन होगा भरी सभा में, हाँ, और राजा, तीनों लोगों का राजा हिरण्यकशिपु उसको चैलेंज कर रहा है। सोचिए सब लोग जो है वहां दानव खड़े हुए हैं, कितने हजारों लाखों दानव होंगे, उनके प्रहलाद के गुरु और संडामर खड़े हुए हैं वहां पर, उनकी माँ खड़ी होगी और सब, और वहां पर चैलेंज करे, बता अगर है भगवान इस पिलर में है क्या, और फुल्ली कन्विंस्ड, सोचा नहीं एक बार भी है। मान लो हमको कोई प्रश्न पूछ दे, हमको कोई पूछ दे बताओ विग्रह में भगवान है कि नहीं, हमको उसमें डाउट आ जाएगा, अरे सोचना पड़ेगा एक बार, अगर ऐसा कोई भीड़ हो और कोई पूछ दे ऐसा तो, but firm conviction, yes there is God.
और वो फिर उसको मारा, तो आपको पता है कैसे पिलर से नरसिंहदेव बाहर निकल गए। तो ये कन्विक्शन जो है कि हर जगह भगवान है, ऐसा व्यक्ति फियरलेस बन सकता है। तो जब लोग संन्यास लेते हैं तो ये एक मंत्र बोलते हैं, उसमें वो प्रभुपाद जी लिखते हैं तात्पर्य में कि one should not take sannyas unless he is firmly convinced that supreme lord is taking care of me all the time. जब तक आपको पूर्णतः विश्वास नहीं होता कि भगवान मेरी रक्षा करेंगे हंड्रेड परसेंट, तब तक संन्यास नहीं लेना चाहिए। क्योंकि वो संन्यासी को तो पहले अकेले जंगल में जाना पड़ता था और ये सब था, तो अगर उसको डर लगेगा अरे कौन बचाएगा मेरे को, मेरे को खाने मिलेगा नहीं मिलेगा, मेरा क्या होगा भविष्य में, तो काय का संन्यासी फिर वो, तो उसको तो कोई विश्वास नहीं है भगवान पे। तो इसीलिए आ, ये फेथ आना बहुत जरूरी है कि भगवान हर जगह विराजमान है और भगवान सदैव मेरी रक्षा कर रहे हैं। इवन हमारे डे टू डे लाइफ में जब हम लोग जो है कहीं बाहर जाते हैं, मार्केट जाते हैं, कहीं जाते हैं, तो we must have faith in Krishna कि कृष्णा जो है सदैव में हमारे साथ विराजमान है, हमें उनको, हम उनकी सेवा करें तो भगवान अवश्य हमारी रक्षा करेंगे। हाँ, तो ये भक्ति के छह जो गुण है उसमें से एक लक्षण ये भी है, शरणागति के छह लक्षण है उसमें से एक लक्षण ये है, अवश्य राखी भी विश्वास पालना, कृष्णा मेरा पालन करेंगे, ये फर्म फेथ होना। हाँ, देखिए प्रभुपाद जी को अकला एकदम बूढ़ा व्यक्ति सत्तर साल का आयु में जा रहा है अमेरिका में, हाँ कुछ पता नहीं आगे जाए पीछे जाए कहाँ जाए, सोचिए आप ऐसा अगर हमको कोई मुंबई कैसे कोई गली में छोड़ दे अकेले, ना जीपीआरएस नहीं है, कुछ पता नहीं रास्ता, हम लोग कैसे भटक जाएँगे, कितना परेशान हो जाएँगे। और सोचिए प्रभुपाद जी जो है अमेरिका में पहली बार गए हैं, कुछ पता नहीं है, ना खाने का ठिकाना ना रहने का ठिकाना, कोई कुछ भी कर सकता है वहां पर, कोई भी, कोई गोली मार दे, कोई चाकू मार दे, कुछ भी कर सकता है। बट फर्म फेथ, प्रभुपाद जी बोलते थे I am never alone, I am always with my Guru Maharaj and I am, I am convinced of this point, I am not alone, मैं अकेला नहीं हूं, मैं हमेशा अपने गुरु महाराज के साथ हूँ। तो क्या कन्विक्शन होगा, आप जरा इमेजिन कीजिए इस स्थिति को। ये है भक्ति का लक्षण। क्या है, हम लोग जब भक्तों के बीच में आते हैं तो हम लोग थोड़ा डांस कर लेते हैं, कीर्तन कर लेते हैं, हम लोग सोचते हैं बहुत बड़े भक्त बन गए हम लोग। एक्चुअली ये हमारी भक्ति नहीं है, ये उन बाकी भक्तों की भक्ति की वजह से हमको थोड़ा सा फीलिंग आ रहा है, that's all. जब हम लोग मंदिर में आते हैं, भगवान को देखते हैं, थोड़ा सा आंख में पानी आ जाता है, थोड़ा डांस कर लेते हैं, कीर्तन कर लेते हैं, थोड़ा मन भाव आ जाता है, लगता है वाह शायद मैं बहुत बच्चा भक्त बन गया हूँ, I am a pure devotee now. But ये रूप गोस्वामी लिखते हैं इसके बारे में भक्ति स्वामी सिंधु में कि इसको बोलते हैं छाया भक्ति। छाया भक्ति मतलब किसी एडवांस डिवोटी की भक्ति आपको रिफ्लेक्ट कर रही है आपके ऊपर, आपको उसकी छाया पड़ रही है, तो उसका असर आपके ऊपर भी आ रहा है और आप और हमें, हम पर आता है उसका असर, और हमको क्या लगता है कि हम भक्ति कर रहे हैं।
तो एक्चुअली हम, हमें जो टेस्ट आ रहा है या हमें आ रहा है वो किसी और की भक्ति का छाया है। बेसिकली प्रभुपाद जी की, गुरु महाराज और एडवांस सीनियर डिवोटीज, उनके भक्ति का छाया आ रहा है। उनके अंदर भक्ति है तो हमको उसका रिफ्लेक्शन मिल रहा है। लेकिन हमको क्या फील होता है कि हम बहुत भक्ति कर रहे हैं। बट अगर आप देख लो, अगर वो लोग नहीं होंगे, अगर गुरु महाराज नहीं होते, प्रभुपाद नहीं होते, तो कहाँ हम लोग भक्ति कर रहे होते? कोई सवाल ही नहीं उठता। अभी भी अगर हमें भक्तों का संग नहीं मिलेगा तो there is no question of bhakti, forget it. हम लोग मंदिर में आकर के भी जो है खाली गोविंदास में समोसा वड़ा खा के चले जाते। अभी भी कई लोग करते हैं ना, आप देखते नहीं हो क्या? आप सोचिए, अगर अभी क्या है वो तो चलो ये ग्रुप बना, आप भक्तों से जुड़े, इतना क्लासेस सुन रहे हो करो, तो आपके अंदर थोड़ा एक भाव आ रहा है, अभी आप लोग सेवा वह सब हम लोग सब कर रहे हैं। लेकिन जो लोग अभी कई लोग आते हैं मंदिर में, आप देखिए उनको आते क्या हाथ जोड़ते हैं सीधा, मतलब अगर वो मंदिर में एक घंटा बिता रहे हैं तो उसमें फोर्टी फाइव मिनट्स गोविंदास में बिकता है उनका, क्योंकि वहाँ जाते हैं, ऑर्डर करते हैं, वहीं बैठे रहते हैं, गपशप मारते रहते हैं, फिर वो आता है खा पी के जाते हैं। कितना देर भगवान के सामने रहते हैं, या उनको पता भी नहीं है। अभी एक लड़का आज मेरे पास आया तो आ, वो कितने दिन से मंदिर आ रहा है, बट वो मुझे अप्रोच जी ना टेंपल हॉल कहाँ बनेगा नया वाला, तो मैं अरे ऊपर फर्स्ट फ्लोर है। तो बोला कहाँ से घुसेंगे, यहाँ से जाएँगे क्या? तो फिर मैं उसको सामने लेके गया, दिखाया कि देखो यहाँ से स्टेयर कैसे। बोला अरे ये तो मैंने कभी देखा ही नहीं आज तक। तो क्यों नहीं देखा? क्योंकि वो मंदिर के इंटरनल में नहीं घुसा, वो खाली आया, दर्शन किया, अपना काम किया, गोविंदास में कुछ खा पी के चला गया, जो भी है बाहर बाहर से। ऐसे कई लोग आते हैं ना। बट जब आप एक ग्रुप से जुड़ते हो, भक्तों से जुड़ते हो, तो आप जाते हो अंदर क्लासरूम देखते हो, प्रसादम हॉल देखते हो, टेंपल में क्या हो रहा है उसके बारे में पता चलता है। तो क्यों? क्योंकि आप अब इंटरनल मेंबर बन गए, आप, आप अंदर घुस रहे हो मंदिर के। तो ये किसकी वजह से हो रहा है? ये डिवोटीज की वजह से हो रहा है। और वैसे ही फिलोसॉफी में भी होता है। तो कई लोग अभी जो आते हैं मंदिर में क्या सोचते हैं, हाँ ये भी एक ऐसा मंदिर के समान है, यहाँ भी राधा कृष्णा की मूर्ति खड़ी है, हाथ जोड़ना है, दस रुपए चढ़ाना है, आरती लेना है, आ, बस चले जाना है। But then there are some devotees who take more interest. क्या फिलोसॉफी है, किताब खरीदते हैं, क्लास में आते हैं, फिर धीरे धीरे सेवा करते हैं, तो ऐसे करके वो भक्ति में अंदर घुसते हैं और वो जानते हैं। सो this is क्यों? Because of some devotees. तो हम जो भी भक्ति कर पा रहे हैं, it is because of devotees. तो वी शुड नेवर थिंक कि हम अपने दम पे बहुत कुछ कर रहे हैं। नो डाउट हम प्रयास कर रहे हैं, बट बहुत जो रिजल्ट हमारे भक्ति का आ रहा है, it's because of mercy of Vaishnavas. बाकी भक्तों की कृपा से ये हमको आ रहा है। और जितना हम लोग इसको करते जाएँ, महसूस करेंगे, उतना हमें बॉडीली कॉन्सेप्ट से बाहर निकलेंगे। Now then the stage will come. तो जो प्राकृत भक्त होता है, नियोफाइट डिवोटी होगा, वो खाली जाएगा मंदिर में विग्रह को देख करके वो सोचेगा कि बस यही कृष्णा है, मतलब ऑफकोर्स वो विग्रह को देख करके और सोचता है कि मैं और कृष्णा खाली, और दे मे थिंक that कि हम भगवान के सामने खड़े हैं, आँसू बहा रहे हैं, रो रहे हैं या नाच रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, तो हम बहुत बड़े भक्त हो गए। But they may not know the value of devotees. ये है प्राकृत भक्त, neophyte devotee. Next level Prabhupada ji बताते हैं जो है वो है मध्यम अधिकारी। तो वो एक्चुअली जानता है कैसे डील करना है भक्तों के साथ। हाँ, और तो वो है प्रेम, मैत्री, कृपा, उपेक्षा। भगवान से प्रेम करता है, भक्तों से मित्रता करता है, जो इनोसेंट लोग है उस पर कृपा करता है, और जो एनवियस लोग हैं, ईर्ष्यालु लोग, उनको उपेक्षा करता है, उनको नेग्लेक्ट करता है। ये मध्यम अधिकारी। बट उत्तम अधिकारी जो है वो सबके हृदय में भगवान को देखता है, है ना। और क्योंकि वो सबके हृदय में भगवान को देखता है तो वो सबको रेस्पेक्ट करता है। तो वो जितना एक डिवोटी को रेस्पेक्ट करेगा उतना ही एक कर्मी को भी रेस्पेक्ट करता है वो। क्यों? क्योंकि वो सबके हृदय में भगवान को देखता है। ये है advance level. How we can see God in everybody's heart. ये इतना आसान नहीं है। बहुत तपस्या करने के बाद या भक्ति करने के बाद हम लोग को ये विजन आएगा कि हम सबके हृदय में भगवान को देखेंगे और हम सबको उनके स्टेटस के हिसाब से जो है रेस्पेक्ट देंगे और उनको डील करेंगे हम लोग। So this is something called advancement in Krishna consciousness. अगर आपको एडवांसमेंट, आपको अपने खुद को टेस्ट करना है कि मैं एडवांस हो रहा हूँ भक्ति में, ये चीज देखिए कि आप सबके हृदय में क्या भगवान को देख पा रहे हैं या सब सिचुएशन में भगवान को देख पा रहे हैं। तो अगर हम लोग नहीं देख पा रहे और हम लोग किसी को दोषी ठहरा रहे हैं, इसकी वजह से ऐसा हुआ, इसकी वजह से ऐसा हुआ, उसने ऐसा बोला, that means we are still neophyte. तो हम अभी भी जो है प्राकृत भक्त हैं, मतलब निम्न स्तर के भक्त हम लोग हैं। हम लोग को अभी एडवांसमेंट करना बाकी है, ये टाइम है अभी हम लोग को। So this is very very important to go above bodily concept of life and see the essence, see the spirit behind people. Yes, let's move next. Any questions और कमेंट टिल now? तीन श्लोक हम पढ़ चुके हैं। किसी को कोई प्रश्न है, किसी को कुछ इसमें ऐड करना है तो आप बोल सकते हैं।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
यस माता जी।
हाँ प्रभु जी, ये जो परमात्मा अ, रूप में अ, हम जो सेल्फ रियलाइजेशन करते हैं तो वो कैसे करते हैं? मतलब हृदय से उस पर ध्यान करके वो एक्चुअली सामने ऐसे कुछ है क्या?
हम्म, हाँ, तो तीन प्रकार के लेसन है, एक है ब्रह्मन, एक है परमात्मा और एक है भगवान। ब्रह्मेति, आ, परम, परमात्मेति भगवान शब्दते, ये सूत गोस्वामी बोलते हैं श्लोक में। तो परमात्मा लेसन जो होता है वो जनरली योगी लोग करते हैं। तो जब योगी ध्यान मुद्रा में अपने हृदय के रीजन में परमात्मा का, वो आप सेकंड कैंटो में हम लोग पढ़ेंगे, उसे परमात्मा के शरीर का पूरा साइज, उनके एक एक लिम्स का डिस्क्रिप्शन पूरा बताया गया है। तो एक्चुअली वो परमात्मा को देखता है, वो वो अपने हृदय में स्थित परमात्मा का दर्शन होता है उनको, लेकिन उनके हृदय में कोई प्रैक्टिकल सेवा की भाव नहीं आती है। वो जस्ट ध्यान कर पाते परमात्मा में, देख पाते हैं उनको। बट सेवा, जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी आप जब हम मंदिर में आते हैं तो हम कृष्ण को देखते हैं, खाली खड़े हुए हैं फ्लूट पकड़ करके, बट जो पुजारी अंदर है वो क्या कर रहा है, वो सेवा कर रहा है, उनका ड्रेस चेंज कर रहा है, उनको फूल चढ़ा रहा है, आरती कर रहा है, भोग लगा रहा है। तो ही is more fortunate, वो हमसे ज्यादा भाग्यशाली है, क्योंकि उसको पर्सनली भगवान को छूने का मौका मिल रहा है, भगवान नहलाने का मौका मिल रहा है, ये सब उनको मौका मिल रहा है। तो इसलिए परमात्मा से भी ऊपर जो साक्षात्कार है वो है भगवान रिलेशन, जहां हम भगवान की प्रैक्टिकल सेवा में जुड़ जाते हैं, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं भगवान relation is the ultimate relation, और वो हम लोग डायरेक्टली भगवान को अप्रोच कर रहे हैं, हम स्टेप बाय स्टेप में। ब्राह्मण में तो खाली आ, खाली सब कुछ जो है ब्रह्म ज्योति टाइप दिखता है, कोई रूप आकार नहीं है, लेकिन परमात्मा में हृदय में स्थित भगवान का दर्शन होता है योगी को, जब वो आ, उस स्थिति में पहुंच जाता है। लेकिन उसके अंदर फिर भी अभी तक सेवा बनिया। लेकिन बहुत सेकंड घंटों में ये पॉइंट आता है कि कई बार योगी लोग जब भगवान का दर्शन करते हैं ना, तो उनके अंदर भक्ति आ जाती है। तो एक्चुअली कोई भी पाथ है वो बिना भक्ति के सफल नहीं हो सकता। हाँ, यही भक्ति योग का एक, अगर आप अगर भक्ति शास्त्री करेंगे कभी तो इसमें पढ़ाते हैं ये चीज को, योगा लैडर में पढ़ाते हैं कि गीता में कि भक्ति इंडिपेंडेंट है, लेकिन कोई और योग भक्ति के बिना नहीं हो सकता। इवन ज्ञान योग, कर्म योग, ये सबको भक्ति का दरकार है। तो क्योंकि भक्ति का एलिमेंट है उसमें, तो कई बार क्या होता है, जब एक योगी भगवान पे ध्यान कर रहा है परमात्मा का, तो भगवान का स्वरूप देख करके, भगवान की सुंदरता देख करके वो भक्त बन जाता है। और कई बार तो एक और एक कॉन्सेप्ट भी है, जो इम्पर्सनल मायावाद लोग होते हैं, वो लोग भी भगवान का रूप को इमेजिनरी मान के ध्यान करते हैं, क्योंकि ध्यान करने कुछ ऑब्जेक्ट चाहिए, लेकिन ध्यान करते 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 उनका हृदय पिघल जाता है और वो भक्त बन जाते हैं। इसी प्रकार मायावादी भक्त में कन्वर्ट हो जाते हैं। कभी एक भक्त मायावादी कभी नहीं बनेगा। आप कभी नहीं सुनोगे बात की कोई एक भक्त जो है वो इम्पर्सनल बन गया, वो मायावादी बन गया, कभी नहीं, हो ही नहीं सकता, सवाल ही नहीं उठता। लेकिन आप देखोगे मायावादी भक्त बने, प्रकाशानंद सरस्वती, सौरभ भट्टाचार्य, चैतन्य महाप्रभु ने करके दिखाया। और कितने ऐसे लोग हैं, क्योंकि भगवान की जो सुंदरता, भगवान का जो रस, जो उनका आनंद, जो उनकी लीलाएं, वो इतना हार्ट को, हृदय को वो करती है, पिघालती है कि आदमी सोल्ड आउट हो जाता है। बोलता है अरे इससे बढ़कर सुखदेव गोस्वामी स्वयं ब्रह्मवाद में लीन थे, जैसी सुना भगवान के बारे में दो श्लोक, अहो बकियम सनकाल कूटम और एक बरहा पीड़मटा वरप करने करने का आरंभ, ये दो श्लोक सुना, सब छोड़ के भागवतम सुनने बैठ गए वो अपने पिताजी से, व्यासदेव जी से, और भगवान इतने बड़े शुद्ध भक्त हो गए।
समझे? जी जी।
यस प्रभु जी, मतलब वो हृदय परिवर्तन अ, वो रियलाइज करते हैं, लेकिन उनका कॉन्शियसनेस भी अ, वो चेंज हो जाता है।
हाँ, यस, हाँ।
है ना?
लेकिन कई लोग होते हैं कि जो लोग योग साधना करते हैं सिद्धि प्राप्त करने के लिए, उनके मन में भी मेटल डिजायर होता है। तो क्या होता है कि वो भगवान का यूज करके सिद्धि प्राप्त करते हैं और भगवान को दे देते हैं सिद्धि। बहुत ही रेयर लोग हैं जो लोग भक्ति प्राप्त कर जाते हैं इससे, और भक्ति में नो मेटल डिजायर, कुछ नहीं चाहिए हमें, सेवा चाहिए हमें। हर चीज, हर अन्य योग में कुछ ना कुछ मेटल डिजायर है। हाँ, कर्म योग कर्मी को सकाम कर्म उसको अपना फूड चाहिए, ज्ञान को जो है उसको इम्पर्सनल लिबरेशन चाहिए, और जो हठ योगी है उसको तपस्या करके अपना सिद्धि चाहिए, बट भक्त को कुछ नहीं चाहिए, इसलिए वह शांत। भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकल अशांत, कृष्ण भक्त निष्काम अतएव शांत। निष्काम है, कुछ नहीं चाहिए, सेवा चाहिए खाली। ये प्योर डिवोशनल सर्विस है। ओके,
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हाँ,
मन और चित्त इसमें क्या अंतर है?
क्या बोले? मन और चित्त।
हाँ।
हाँ, तो चित्त कई बार दोनों को एक ही तरह यूज करते हैं, लेकिन चित्त जो है वो हृदय का रीजन है, और मन जो है वो जो आप मन जानते हैं, जो माइंड हम जिसको बोलते हैं, चित्त मन से भी सूक्ष्म है। जैसे अभी हम लोग कई बार बोलते हैं ना कि इसमें अपना मन लगाओ, तो हम लोग अपना बुद्धि को यूज करके अपने मन को, मतलब मन जो भाग रहा है उसको हटा के यहाँ पर ध्यान दो, फोकस करो, बट अपना चित्त लगाओ, हृदय लगाओ, मतलब इसके अंदर लॉस्ट हो जाओ, घूम जाओ, पूरा खत्म हो जाओ इसके अंदर, मतलब। तो चित्त लगा, हृदय को लगाना, हृदय और चित्त एक जैसा यूज होता है। हृदय और चित्त मतलब हृदय से काम करो, हृदय से गाओ, हृदय से भक्ति करो, मतलब चित्त अपना पूरा एब्जॉर्व कर दो अपने आप को उसके अंदर। लेकिन अगर मन भटक रहा है तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आप देखोगे आ, मन भटक रहा है, आ, लेकिन अगर आपका हृदय किसी चीज में लग गया ना, तो मन को कंट्रोल करना बहुत आसान है। अगर आपका किसी चीज में हृदय लगा हुआ है तो मन को आसान, जैसे मान लो एक माँ के लिए बच्चा, तो अगर बच्चे को दूध पिलाना है या कुछ उसको खाना खिलाना है, तो हृदय का मामला है ना, तो माइंड कितना भी डिस्टर्ब हो, माइंड कितना भी वो हो, वो माँ आके अपने बच्चे को दूध पिलाएगी और वो उसको खाना खिलाएगी, वो हृदय लगा हुआ है ना। तो इसीलिए अगर हमारा हृदय सोल्ड आउट हो गया कृष्णा को, तो माइंड कंट्रोल का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर अपने आप आ जाएगा वो माइंड, क्योंकि माइंड फॉलोज चित्त, mind follows where your heart is, ये कॉन्सेप्ट है। समझे कुछ?
अरे आई थिंक डिस्कनेक्ट हो गया माता जी। ओके चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। थर्टी टू अतः परम यदव्यक्तम अव्यूढ़ गुण ब्रह्मितम अदृष्टाश्रुत वस्तुवात् स जीवो यत् पुनर्भव। कौन पढ़ेगा?
मैं पढ़ूं प्रभु जी? हरे कृष्णा।
पढ़िए, बड़ी बात है।
रूप की इस स्थूल अवधारणा से परे रूप की एक अन्य सूक्ष्म धारणा है, जिसका कोई आकार नहीं होता और जो अनदेखा, अनसुना तथा अव्यक्त होता है। जीव का रूप इस सूक्ष्मता से परे है, अन्यथा उसे बारंबार जन्म न लेना पड़ता। तात्पर्य, जिस प्रकार इस स्थूल दृश्य जगत का विचार भगवान के विराट शरीर के रूप में किया जाता है, उसी प्रकार उनके सूक्ष्म शरीर की भी धारणा है, जिसने न तो देखा, जिसे न तो देखा जा सकता है, न सुना या प्रकट किया जा सकता है। लेकिन वस्तुतः शरीर की ये समस्त स्थूल या सूक्ष्म अवधारणाएँ जीवों से संबंधित होती है। जीव का अपना आध्यात्मिक रूप होता है, जो इस स्थूल भौतिक या सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक अस्तित्व से परे होता है। ज्यों ही जीव इस दृश्य जगत, दृश्य स्थूल शरीर को त्याग देता है, त्यों ही स्थूल शरीर तथा मनोवैज्ञानिक क्रियाएँ करना बंद कर देती है। वस्तुतः हम कहते हैं कि जीव चला गया, क्योंकि वह न तो दिखता है न ही सुनाई देता है। यहाँ तक कि जब जीव प्रगाढ़ निद्रा में होता है तब स्थूल शरीर कार्य नहीं करता होता, तो हम यह जानते हैं कि श्वास लेने के कारण वह शरीर के भीतर है। अतएव जीव के देह से चले जाने, मरने का यह अर्थ कदापि नहीं होता कि जीवात्मा का अस्तित्व ही नहीं है। वह यही होता है, अन्यथा पुनः पुनः जन्म क्यों लेता, क्यों होता।
हाँ थैंक यू माता जी। तो इसमें प्रभुपाद जी बता रहे हैं, अरे और है और है, एक पैराग्राफ और है, मैं देखा नहीं, पढ़िए।
हाँ, निष्कर्ष निष्कर्ष यह निकला कि भगवान अपने दिव्य रूप में नित्य विद्यमान रहते हैं, जो जीव के समान न तो स्थूल है न सूक्ष्म है। उनके शरीर की तुलना कभी भी जीव के स्थूल या सूक्ष्म शरीरों से नहीं की जा सकती। ईश्वर के शरीर की ऐसी सारी अवधारणाएँ काल्पनिक है। जीव का अपना सनातन आध्यात्मिक रूप होता है, जो उसके भौतिक कल्मष के कारण ही बद्ध रहता है।
हम्म एकदम करेक्ट, यस थैंक यू। तो एकदम सिंपल में समझिए इसको, ये जो सारी बातें हो रही है सेकंड कैंटो में बहुत विस्तारित रूप से आएगा और बहुत कॉम्प्लेक्स है, तो इसको ज्यादा ध्यान नहीं लगाने का, इसलिए प्रभुपाद जी हमको बहुत सिंपल तरीके बताया है भक्ति करने का। एसेंस क्या है इसका?
जैसे हमारा ग्रॉस बॉडी है, पंच तत्व से बना हुआ, धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश और मन, बुद्धि, अहंकार सूक्ष्म शरीर है, वैसे ही भगवान के भी रूप को ये पृथ्वी में जो आपको ग्रॉस ये दिखती है, जैसे आ, पहाड़, नदियाँ, पेड़, सूर्य, चंद्र, ये सब भगवान के ग्रॉस बॉडी है। और वैसी ही भगवान का सटल बॉडी भी है। अब उसका एलिमेंट्स बताया नहीं गया यहाँ पर, आगे आपको समझ में आएगा। तो लेकिन ये इमेजिनरी है, अगेन ये इमेजिनरी है। भगवान का शरीर पूर्णतया से दिव्य है, उसमें एक प्रकार की भौतिकता नहीं है। अब हमारा शरीर भी आध्यात्मिक है, लेकिन कैसा शरीर ये जानना बहुत जरूरी है। इसीलिए हम सब जो अभी एक एक शरीर धारण कर रखे हैं अपने ऊपर, हमारा आध्यात्मिक जगत में एक रूप है जिसको हम सिद्ध देह कहते हैं, और वो शरीर हमको रिवील होगा जब हमारी भक्ति प्रगाढ़ हो जाएगी। तो जब हम भक्ति करते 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 एक उच्च अवस्था में पहुंचेंगे तो हमको हमारे आध्यात्मिक जगत में हमारा क्या शरीर है वो हमको अपने गुरु बताएँगे कि आपका ये शरीर है और हम किसके असिस्टेंट हैं, हम किसकी। तो क्या होगा उस समय आपको एक पर्टिकुलर डिवोटी क्या के प्रति बहुत आगाढ़ अट्रैक्शन होगा। जैसे मान लीजिए कोई मंजरी के, के प्रति या कोई गोप सखा के प्रति, कोई गोपी के प्रति, कोई यशोदा, नंद महाराज, वासुदेव, ऐसे किसी भी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर भगवान लीला में एक पर्टिकुलर कैरेक्टर, भीष्मदेव या अर्जुन या भीम, कोई भी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के प्रति आपका बहुत विशेष प्रेम होगा, विशेष आपका अट्रैक्शन होगा। और जब हम ये शरीर छोड़ेंगे, हम उनके असिस्टेंट बनेंगे भगवान की नेक्स्ट भौम लीला में। तो जब भौम लीला होगी तो उसमें हम जब उनके असिस्टेंट बनेंगे और हम लोग फिर उनकी सेवा करके फिर then next life we go back to God. समझ रहे हैं? तो कैसे वक्त एक डिवोटी बैक टू गॉड जाता है, वो पहले इस जन्म में सेवा करता है तो वो देह के कॉन्सेप्शन से बाहर हटता है। I am not this body, I am spirit soul, वो ये जान जाता है, साक्षात्कार उसको होता है। फिर वो शरीर छोड़ने के बाद भगवान की जो नेक्स्ट भौम लीला जहाँ चल रही है, जहाँ भी भगवान लीला कर रहे हैं, चाहे वृंदावन हो, मथुरा, द्वारका, कहीं पर भी हो, वो वहाँ जाता है और वहाँ पर एक असिस्टेंट बन के पैदा होगा वो, और भगवान की सेवा करेगा, सब करेगा। एंड then from वहाँ से जो है वो ट्रांसफर होगा बैक टू गॉड, भगवान की नित्य लीला में चला जाएगा फिर वो। लेकिन वो भक्त अभी यहाँ बैठे बैठे उस नित्य लीला में जो उसका स्थान है उसको आस्वादन कर सकता है। ये भक्ति का प्रभाव है। और जब वो व्यक्ति उस चीज को आस्वादन करता है यहाँ बैठे बैठे, तो then he is complete different. वो फिर उस दुनिया का है ही नहीं, वो ही फॉरगेट्स his identity here, मतलब उसको फिर वो बिल्कुल भी शरीरी चेतना में नहीं रहता, वो अपने आध्यात्मिक रूप में विकसित रहता है। और वो इसलिए आप कई बार देखोगे कि जैसे आपको एक पास्टर बताता हूँ, रघुनाथ दास गोस्वामी, तो इतने, आ, इतने बड़े वैरागी थे, तीन दिन में एक बार छाछ खा पीते थे खाली। और एक उनका कुटिया था, रूम में बैठ करके निरंतर जप करते थे, निरंतर दो दो लाख नाम जप करते थे। तो एक दिन क्या हुआ, सुबह रघुनाथ दास गोस्वामी जो है वो उठे नहीं, तो बाहर निकल के नहीं आए। तो सारे जो लोग हैं वो बोले अरे ऐसा तो कभी नहीं हुआ आज तक, ये कैसे आज ना गेट नहीं खुला। तो कई लोग जाके खटखटाए, तो देखे तो कोई आवाज नहीं आ रही है। तो फिर थोड़ा सा धक्का मार के गेट खोले, तो र-, रघुनाथ दास गोस्वामी पेट पकड़ के जो है ना लेटे हुए एकदम, बोले बहुत दुख रहा है पेट मेरा, मेरा बहुत ज्यादा पेट दुख रहा है। तो बोले भाई क्या कारण है? तो हमारे कोई वैद्य को लेके आए, तो वैद्य ने जब चेक किया तो बोले इन्होंने ओवर ईटिंग किया है। बोले ये और ओवर ईटिंग सवाल ही नहीं उठता, ये तीन दिन में एक बार छाछ पीते हो भी थोड़ा सा, तो कहाँ से ओवर ईटिंग? बोले नहीं अपच हो गया है, बहुत ज्यादा खीर खाई है इन्होंने कल रात को। तो सब बोले अरे कहाँ, कुछ तो कल फेस्टिवल नहीं था और ये हो ही नहीं सकता रघुनाथ गोस्वामी। तो रघुनाथ दास गोस्वामी कल रात को वो मंजरी, रति मंजरी है वो, वो मंजरी के रूप में फेस्टिवल चल रहा था और अपने सिद्ध देह में वो जो है वो बहुत खीर खाए थे, और उस खाने की वजह से यहाँ अपच होना शुरू हो गया उसको, उनको बॉडी को। तो ये जैसे एक लीला है, ये एक पास्टम ऐसे बहुत सारे ऐसे होते हैं। तो कई बार जब वो लोग जो इस देह में होते हैं, जब वो बिहेव करता है, हमको लगता है क्या पागल हो गया ये, ये कैसा बिहेव करा करे, लेकिन we don't know in what consciousness he is. इसलिए वैष्णव मेरा क्रिया मुद्रा विज्ञ न बुझाए। वैष्णव की क्रिया मुद्रा को बड़े बड़े महान बुद्धिमान जीवी वो लोग भी, अ, विज्ञ, बड़े ज्ञाता लोग भी नहीं समझ सकते हैं। हाँ, उनकी क्रिया मुद्रा जो है बड़े ही विचित्र होती है, because वो लोग इस धरातल के हैं ही नहीं। So we should not doubt pure devotee like Srila Prabhupada. तो एक बार प्रभुपाद जी भी जो है, एक बार क्या हुआ, ऐसे जा रहे थे तो, अ, प्रभुपाद जी, अ, यानी एक कढ़ाई में वो पकोड़े तल रहे थे। तो जनरली ये क्या नियम है कि पहले तलेगा, ऑफर होगा, फिर बाहर निकलेगा तब हम लोग खाएँगे। तो प्रभ-, वो छान के निकाले, प्रभुपाद जी ने फट ले उसको देखा, प्रभुपाद जी को बहुत पसंद था ये फ्राइड आइटम्स, पकौड़ा, ये सब कचौड़ी बहुत पसंद था। तो ऐसे ही उठा के खा गए मुँह में, ऑफर कुछ हुआ नहीं, डायरेक्ट पैन से डायरेक्ट अभी निकला है, जस्ट गरम गरम वो बन के निकला है, उठाए मुँह खा गए। तो उन्होंने कहा, जो गोविंद दासी थी उनके सर्वेंट का, Prabhupada this not offered but that's all right, इस कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। कि प्रभुपाद वो सखा भाव में थे। एक बार प्रभुपाद जैसे ही बैठ करके मेडिटेट कर रहे थे तो आँख बंद था, बोले प्रभुपाद आप क्या ध्यान कर लगा रहे हो, पूछे लोग, बोले I am meditating what is in Krishna's lunch box today. आज भगवान के लंच में यशोदा मैंने क्या भेजा है बना करके, अब बताइए कौन इसको एक्सप्लेन कर सकता है।
कि आप देखिए वो आ, जब वो गीत लिखते हैं कृष्ण तब पुण्य भाई, उसमें लिखते हैं कब वो दिन आएगा जब मैं आपके साथ खेलूँगा, कूदूँगा, लुटूँगा पुट आ, ये वृंदावन के उस गलियों में, एकदम वो सखा वाला भाव में प्रभुपाद जी वो सॉन्ग को लिख रहे हैं कि I am eternal cowherd boy. तो ये भाव है, अब हम लोग इमिटेट नहीं कर सकते ये चीजों को, लेकिन ये जब आप एडवांस भक्ति करते करते वो स्तर आएगा, एक दिन आएगा जब हमको, लेकिन हमको बहुत सिंसियरली, इसलिए पहले रेगुलेटरी प्रिंसिपल्स, पहले अभी हम लोग विधि भक्ति कर रहे हैं, वैधि भक्ति, फिर हम रागानुगा भक्ति में जाएँगे। तो उस तक पहुँचने के लिए लेकिन पहले कुछ हमको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, अपने एटलीस्ट बॉडीली कॉन्सेप्ट से बाहर निकलना पड़ेगा, अनर्थास को खत्म करना पड़ेगा, तब हम लोग जो है वो निष्ठा, रुचि, रुचि, निष्ठा के बाद रुचि, आसक्ति, फिर भाव, जब भाव में घुसेंगे तब रागानुगा भक्ति आएगी और ये सब चीज हम लोग के लिए वो बन जाएगी। इसलिए क्या है, if you don't practice bhakti seriously, अगर आप सीरियसली भक्ति नहीं करोगे और अगर आप रागानुगा तक नहीं पहुँचे तो आपको बहुत ड्राइनेस लगेगा, आपको लगेगा मेरे को भक्ति में कुछ मिला नहीं, क्या वही रूल्स रूल्स खाली वही रूल्स रेगुलेशन, तो आपको थोड़ा सा मन खराब हो जाएगा। तो इसलिए क्या है, we have to advance in bhakti, हमें एडवांस करना बहुत जरूरी है, तरीके से एडवांस करना। इसलिए या तो करो मत, और करो तो अच्छे से करो। I always tell this devotees, all the devotees की अगर आपने मन में ठान लिया है कि मुझे भक्ति करना है तो फिर अच्छे से कीजिए, इसमें फिर धोखाबाजी मत कीजिए या इसमें कुछ आ, कमी मत छोड़िए या इसमें कुछ नहीं तो ना घर के ना घाट के, तो वो रिवन क्लाउड हो जाएँगे जैसे अर्जुना बोलते हैं। तो इसलिए क्या है, हाँ, हम लोग को इसका ध्यान देना चाहिए कि हम सब चीज परफेक्टली कर रहे हैं as much as possible, then will realise this thing. ठीक है, तो ये प्रभु जी ने बताया। Will just read one more shloka then will end. Yes, 33। यत्रे मे सदसद्रूपे प्रतिसिद्धे स्वसंविदा अविद्ययात्मनि कृते इति तद् ब्रह्म दर्शनम। पढ़िए
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे
जब कभी मनुष्य आत्मा साक्षात्कार द्वारा
एक मिनट, सविता माता जी पढ़ना चाहती है क्या? माता जी एक मिनट, सविता काले माता जी पढ़ना चाहती है?
हाँ हाँ प्रभु जी। हरे कृष्ण।
पढ़िए पढ़िए, आप पढ़िए, हाँ पढ़िए।
जब कभी मनुष्य आत्मा साक्षात्कार साक्षात्कार द्वारा यह अनुभव करता है कि स्थूल अ, तथा सूक्ष्म दोनों शरीरों का सुख शुद्ध आत्मा से कोई सरोकार नहीं नहीं उस समय वह अपना अ, तथा साथ तथा साथ ही साथ भगवान का दर्शन करता है। तात्पर्य, आत्मा साक्षात्कार अ, तथा मोह मोह में यह यही यही अंतर है कि स्थूल तथा सूक्ष्म शरीर के रूप में भौतिक स- शक्ति का क्षणिक या भ्रामक आरो, आरोपण आत्मा के बाह्य आवरण है। ये आवरण आवरण अविद्या से जनित है। इस ऐसे आवरण भगवान के व्यक्तित्व पर कभी प्रभावशाली नहीं होते। इसको भली भांति जान लेना ही मुक्ति या परमेश परमेश्वर का दर्शन है। इसका अर्थ यह है होता है कि इस दृश्य सदृश अर्थात आध्यात्मिक जीवन अपा अपने अप, अप, अपा अपना अपनाना से अपनाना अपनाने से पूर्ण आत्मा आत्म साक्षात्कार संभव हो पाता है।
अपनाने।
आत्म साक्षात आत्म साक्षात्कार का अर्थ है स्थूल तथा सूक्ष्म शरीर की आवश्यकताओं के प्रति अनन्य अन्य अन्य मनसक हो, होना और आत्मा के कार्यों के प्रति गंभीर बनना कार्यों के का कार्यों के लिए प्रेरणा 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 आत्मा से उत्पन्न होती है।
अन्य मनसक।
किंतु आत्मा की वास्तविक स्थिति न जानने के कारण ऐसे कार्य भ्रमण न बन भ्रामक बन जाते हैं। यद यद अविद्या के कारण अपने हित की गणना स्थूल तथा सूक्ष्म शरीर शरीरों को ध्यान में रखकर की जाती है। फलस्वरूप सारे कार्य जन्म जन्मांतर के कार्यों का आ, सारा ढांचा ही बिगड़ जाता है। किंतु जब कोई मनुष्य समुचित अनुशीलन द्वारा आत्मा से भेंट करता है तब आत्मा के कार्यों का शुभारंभ हो, होता है। फलस्वरूप जो व्यक्ति आत्मा के कार्यों में व्यस्त रहता है वह बद्ध जीव, जीव जीवन में रह रहता हुआ भी जीवन जीवमुक्त कहलाता है। आत्म साक्षात्कार की यह पूर्ण अवस्था की कृत्रिम साधना से नहीं नहीं अपितु नि, निरंतर दिव्य स्थित स्थिति में रह, रहने वाले भगवान के चरण कमलों का आश्रय ग्रहण करने से प्राप्त की जाती है। भगवत गीता में भगवान कहते हैं है कि वे प्रत्येक जीवों के हृदय में विद्यमान है और उन, उन उन्हीं से सारा ज्ञान स्मृति व विस्मृति होती है। जब जीव भौतिक शरीर में शरीर भौतिक शक्ति मोह का भोक्ता बन जा बन चाह बनना चाह ना चाहता है तो भगवान उसे विस्मृति के रहस्य से ढक देते हैं और इस प्रकार जीव स्थूल तथा सूक्ष्म शरीर को ही अपना स्व मानने मानने का भ्रम भ्रम पालन पाल लेता है।
बनना चाहता है। हाँ।
और जब दिव्य ज्ञान के अनुशीलन द्वारा जीव विस्मृति के पश, पाश के पास से छूटने के लिए भगवान प्रतिज्ञा करता है तो भगवान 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 से प्रार्थना करता है तो भगवान अपनी अहेतु की कृपा से जीव के मोह मोह जनित आवरण को हटा देते हैं और वह स्व की अनुभूति करने लगता है। फिर वह बद्ध जीव से छूटकर अपनी शाश्वत एवं वैधानिक स्थिति में स्वयं को भगवान की सेवा में लगा लेता है। यह सब भगवान की बहिरंगा शक्ति के द्वारा या साक्षात साक्षात अंतरंगा शक्ति के द्वारा सन, सन, संपन्न किया जाता है।
ओके, ठीक है, thank you.
Hare Krishna. Hare Krishna Prabhu ji.
तो यहाँ पर प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि दो शक्ति काम करती है, एक है बहिरंगा और एक अंतरंगा। बहिरंगा शक्ति उन जीवात्मा पे काम करती है जो भगवान से इंडिपेंडेंट होकर के भोगने की वृत्ति को रखते हैं। तो हमारे जीवन में जितने भी कष्ट हैं, जितने भी, उसका एक ही कारण है, independent mentality to enjoy this world, भोगने की जो प्रवृत्ति है, और ये कूट कूट के भरी पड़ी है प्रत्येक जीवात्मा के अंदर, बद्ध जीवात्मा जो है, हर चीज को जब वो देखता है संसार में, वो प्लान करता है मैं कैसे इसका भोग करूँगा, मुझे इससे क्या सुख मिलेगा। और वो जब फिर उसको माया पकड़ती है, बोलती है हाँ आ बेटा तू मेरे को भोग करेगा, दिखाती हूँ तेरे को मैं कौन हूँ। तो फिर जो है, क्योंकि सब तो माया का बना हुआ है, और हम लोग जब भोगने की उसकी इच्छा रखते हैं तो माया उसको दो प्रकार की शक्ति से ढक देती है, आवरणात्मिका शक्ति, प्रक्षेपात्मिका शक्ति। आवरणात्मिक मतलब क्या, ढक देती है उसको, आवरण, तो वो जान नहीं पाता कि मैं शरीर नहीं हूं, मैं आत्मा हूं, ये आवरण है। प्रक्षेपात्मिक शक्ति क्या है, वो भूल जाता है सब कुछ, वो भूल जाता है कि भगवान है, मेरा कोई स्वरूप है, जीवन का लक्ष्य आत्म साक्षात्कार है, सब भूल जाता है और वो माया के पीछे भागना शुरू करता है एकदम। और वो भागता है भागता है, बहुत पिटाई खाता है, बहुत लात खाता है, तब जाके उसको होश आता है, अरे बाबा ये तो गड़बड़ी हो गया, ये तो है जो आ, ये प्रॉब्लम हो गया है। तो जब वो ऐसा आ, सोचता है कि मैं भोग करूँगा, तो उसके फलस्वरूप उसको बड़ा कष्ट झेलना पड़ता है। और जब वो कष्ट झेलते झेलते परेशान होकर के फिर भगवान को याद करता है, तब भगवान अपनी इंटरनल शक्ति जो है, वही माया का रूप जो योग माया के रूप में स्पिरिचुअल वर्ल्ड में, उनको साथ अब इसको गाइड करो, वही माया फिर गाइड करती है आपको। इसीलिए जब कोई भक्ति में जुड़ता है ना, तो योग माया उसके लिए व्यवस्था बनाती है फिर कैसे वो और आगे बढ़े। भगवान बोलते हैं ना गीता में कि सततम तेषाम सतयुक्तानाम भजताम प्रीति पूर्वकम ददामी बुद्धि योगम तम ये ना उपयांति ते। कोई व्यक्ति सततम अगर मेरा भजन करता है, कैसे? प्रीति पूर्वकम, प्रेम से मेरा भजन करता है, तो ददामी बुद्धि, ददामी मैं देता हूँ, क्या देता हूँ? बुद्धि देता हूँ उसको। हाँ, योगम तम ये ना उपयांति ते, मेरे पास कैसे वापस आना है उसकी मैं बुद्धि देता हूँ। तो ये बुद्धि भी भगवान ही देंगे। तो हम लोग क्या करना है, खाली डिजायर करना है। प्रभुपाद जी कहते हैं खाली अपनी इच्छाओं को बदल दो।
हाँ। कोई भी चीज जो भौतिक इच्छा हमारे मन में आ रही है उसको स्पिरिचुअल बना दो बस। Just desire how can I serve you Krishna. जो भी आप देखो, आपको दस करोड़ का फ्लैट चाहिए, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आप सोचो मैं कृष्णा के सेवा में कैसे लगाऊँगा इसको। बट प्योर होना चाहिए डिजायर, क्योंकि भगवान जानते हैं if you have pure desire to serve Krishna, तो दस करोड़ का फ्लैट भी कुटिया के समान है, और अगर आपके भौतिक इच्छा है तो वो कुटिया भी आप उसका भी भोग कर लोगे। समझ रहे हैं? तो ये इच्छाओं का है, सुविधाओं का कोई इसमें लेन देन नहीं है। कोई ये जरूरी नहीं कोई आदमी कुटिया में बैठा रहेगा तो ही भजन कर सकता है, और जो एक करोड़ों के फ्लैट में बैठा है वो भजन नहीं कर सकता। नहीं, प्रभुपाद जी ने मैनहट्टन में दुनिया का सबसे जो माने एकदम रईसी इलाका है मैनहट्टन अमेरिका में, वहाँ पर तेरह मंजिले का माला उनको मिला था उनको गिफ्ट में। और प्रभुपाद जी ने कहा था कि if I die in America, मेरे बॉडी को इस मैनहट्टन बिल्डिंग के ऊपर दफना देना, मतलब कर देना। इतना प्रभुपाद जी because I want to show this world that how I am dying in the battlefield, मतलब प्रचार करते करते। सोचिए कहाँ वो वृंदावन का संन्यासी, ग्यारह बारह साल वृंदावन में बिताने वाला, और वो क्या बोल रहे हैं, मैनहट्टन बिल्डिंग पे मेरे को दफना देना। प्रभुपाद जी ने कहा था। Why? Because objects are not important. कि क्या है, क्योंकि ये तो दुनिया का रचना है, आ, वो तो क्या आप, आपको लगता है कि एक विलेज में जो एक कुटिया वो माया नहीं है वहाँ? क्या आपको लगता है कि कोई जंगल में जाके बैठा तो वहाँ माया नहीं है? माया हर जगह है, क्योंकि माया हमारे अंदर घुसी पड़ी है। माया एक्चुअली हमारे मन में घुसी पड़ी है, चीजों में माया नहीं है, माया अपने अंदर है, इसलिए जो चीज देखते हैं वो माया दिखती है। लेकिन जिसके हृदय में कृष्णा बैठे हुए हैं वो जो चीज देखेगा वो कृष्णमयी हो जाएगी, वो कृष्णा को ही देखेगा हर जगह। स्थावर जंगम जारे देखे ना देखे तारा मूर्ति, सर्वत्र स्फुरतो इष्ट स्फूर्ति। तो जो है उसको स्थावर जंगम, कोई मूविंग या कोई भी ऑब्जेक्ट दिखता है उसको सब जगह कृष्णा दिखते हैं, कृष्णा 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 दिखते हैं, इसलिए वो माया से बचे रहता है। तो जब हम लोग ये चेतना को डेवलप करेंगे सेवा वृत्ति से, तब हम शरीर के बंधन से ऊपर उठ करके भगवान का दर्शन करेंगे, अपने आप को आत्मा, हाँ, आत्म एवं एवात्म दृश्यते देखता है वो। फिर एक्चुअली हम देखेंगे अभी आँखों से कि क्या शरीर, क्या आत्मा है, क्या परमात्मा है, भगवान का देखेंगे। And then we are on the verge of liberation, तब हमारा जो है ये बंधन छूटेगा यहाँ से। और तभी है। तो चैतन्य में बहुत सुंदर बताया गया ये पूरा सनातन गोस्वामी को महाप्रभु बहुत सुंदर बताते हैं कैसे एक जीवात्मा बद्ध अवस्था से झूठ छूट सकता है, बहुत सुंदर बताया है उसमें। पढ़ेंगे कभी तो डिस्कस करेंगे। और तो हम यहीं पर स्टॉप करेंगे। हम थर्टी थ्री श्लोक तक पढ़ लिया, थर्टी फोर से आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you, Hare Krishna. कोई प्रश्न है किसी का कुछ या कुछ कमेंट है?
तो आप पूछ सकते हैं।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी, आपने बताया कि भगवान का विराट रूप जैसे भौतिक है, तो ये क्या भौतिकवादियों के लिए है या फिर ये आध्यात्मिकता से जो लोग जुड़े हैं उनके लिए भी है?
हाँ बोलिए माता जी। हम्म। हाँ, तो ये जिन लोगों को भगवान के आध्यात्मिक स्वरूप को समझने में बहुत कठिनाई होती है, मतलब जो लोग कंसीव ही नहीं कर पाते कि भगवान स्पिरिचुअल भी हो सकते हैं, उन लोगों के लिए ये बनाया गया है, ताकि एटलीस्ट वो भगवान का कुछ कंसेप्शन ले पाए। फॉर एग्जाम्पल, आप जाइए अफ्रीका के जंगलों में, तो बड़े-बड़े पेड़ को वो लोग भगवान मानते हैं। अभी कल ही मैं कुछ तो एक न्यूज या कहीं मैं देखा था कि एक ट्राइबल जाति है जो डायनासोर के अंडे को कुल देवता मान के पूजा करते हैं। तो कुछ बड़ा जब लोगों को दिखता है ना कि पहाड़ जैसे कोई दिखा रहे इतना बड़ा है, तो उसको लगता है हाँ ये भगवान है। ऐसे लोगों के लिए जो लोग सूक्ष्म रूप से सोच नहीं पाते भगवान के बारे में, उन लोगों के लिए ये भगवान मानते हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल, जब आपका गणेश उत्सव होता है तो इतने बड़े-बड़े मूर्ति क्यों बनाते हैं लोग, क्या दरकार है? जो, जो घर में जो छोटे गणेश जी वो गणेश जी नहीं है क्या? लेकिन जब लोग तो अरे इतने विशाल भगवान है भाई, जोड़ो हाथ जोड़ो हाथ जोड़ो, घर में छोटे से गणेश जी को उसके हाथ नहीं जुड़ेगा वो मे बी, लेकिन वहां जाएगा तो अरे हाँ हाथ जोड़ो हाथ जोड़ो। तो यही कॉन्सेप्ट है। इसीलिए ऐसे लोगों के लिए जिनकी बुद्धि बहुत ग्रॉस है, उन लोगों के लिए विराट रूप के मेंशन किया गया है।
Okay Prabhu ji, thank you Prabhu ji.
ठीक है, तो हम लोग यहीं पर,
कृष्णा प्रभु जी।
हाँ, तो एक अनाउंसमेंट इस प्रकार है कि आने वाली तेईस तारीख को मोक्षदा एकादशी है। इसी दिन भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता कही थी शनिवार को, और इस दिन हम लोग टेम्पल में सुबह सवा पांच से लेकर के सवा सात, दो घंटे में पूरी गीता का पाठ करते हैं। पूरी भगवत गीता का सात सौ श्लोक का पाठ होता है। तो अगर आप में से किसी की इच्छा है तो आप आइए, आपको फ्री में गीता भी मिल जाएगी एक ठो, और आप पढ़ने का लाभ ले सकते हैं, बड़ा अच्छा है। और शाम को हम लोग पनवेल में बुक डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, बालाजी सिम्फनी में हम लोग स्टॉल लगाएंगे तेईस तारीख को। तो गीता जयंती एकादशी भी है, आप लोग प्रयास कीजिए, कहीं आप लोगों को गीता बांटनी है तो भगवत बांटिए, खुद का उद्धार कीजिए, दूसरों का भी उद्धार कीजिए। तो ऐसा हम लोग प्रोग्राम रख रहे हैं। Thank you. Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।